हेलो एंड नमस्कार, मैं हूं यश और स्वागत करता हूं आप सभी का Study Village Kanpur में। हाँ जी, एक नए अपडेट के साथ फिर से आपका स्वागत है। तो यहाँ पर मिलता है आपको नेशनल इंटरनेशनल करंट इशू का कंप्लीट ट्यूटोरियल। अगर आप भी करें किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी तो जुड़े रहिए हमारे साथ और खुद को करते रहिए अपडेट। अभी हाल में ही न्यूज में कुछ दिन बड़ा चर्चा में है कि माली में क्या हुआ है। वहाँ के जो मिलिटेंट हैं, सोल्जर्स हैं, उन्होंने वहाँ के प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट और डिफेंस मिनिस्टर को गिरफ्तार कर लिया है। आखिर क्यों? तो पहले हम यहाँ पर जानेंगे कि माली की हिस्ट्री, वहाँ का पॉलिटिकल इशू क्या है और वहाँ की क्या इशू है, किस वजह से, क्योंकि वहाँ अभी कुछ समय पहले ही दो हज़ार बीस में ही एक कह सकते हैं एक तख्ता पलट हुआ था। तो जानेंगे इस वीडियो में माली से रिलेटेड सारी टॉपिक को डिस्कस करेंगे, तो बने रहिए मेरे साथ और करते हैं वीडियो की शुरुआत। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा माली के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये माली है, यहाँ पर आपको देखने को मिलता है ये क्या है, माली है, अफ्रीका का <coughs> ये माली है। और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि माली जो है एक कह सकते हैं अफ्रीका का लैंड के अकॉर्डिंग अगर सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है अफ्रीका में कॉन्टिनेंट पे। और साथ में यहाँ पर आ, जो माली है, तो जो माली का इसका देखा जाए तो यहाँ पर लगभग में टू करोड़ पॉपुलेशन है। कितनी है? टू करोड़ पॉपुलेशन है। और यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज की अगर बात करें तो यहाँ पर ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ की फ्रेंच है। अब क्यों, उसका रीजन क्या है? अब उसका रीजन ये है कि यहाँ पर माली में सबसे पहले क्या था कि यहाँ पर माली में फ्रेंच का ही रूल था बिफोर क्या फ्रीडम, जब वो स्वतंत्र नहीं हुआ था, स्वतंत्रता से पहले ये क्या है, यहाँ पर माली पे फ्रेंच का ही रूल था। तो यहाँ पर देखिए कि अभी दो हज़ार तेरह में हुआ एक मैटर ये था कि इसका जो पूर्वी पार्ट है और कह सकते हैं कि ईस्टर्न पार्ट और इसका नॉर्थ पार्ट है, तो वहाँ पर आ, कुछ टेररिस्ट, I S I, al Qaeda, इन्होंने उसको कैप्चर कर लिया था। किसको? माली को, ये कंट्री को। अब यहाँ पर सबसे पहले विवादों का वजह एक ये भी है क्योंकि ये प्राकृतिक संसाधनों से भरा हुआ एक ऐसा देश है, क्योंकि ये लार्जेस्ट कंट्री है, एक कह सकते हैं गोल्ड प्रोड्यूसर का, वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट कंट्री है। किसका? गोल्ड प्रोड्यूसर के लिए। तो यहाँ पर आपको देखने को ये मिलता है कि फ्रेंच ने तो अच्छा रूल किया, अब वहाँ पर फ्रेंच के फ्रांस के बाद में यहाँ पर रूल करने के बाद में देखने को ये मिलता है कि इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट फ्रांस को मिला। इसी को लेकर कंट्रोवर्सी होती रहती है, कभी सोल्जर्स जो वहाँ की मिलिट्री उनके बीच में, कभी वहाँ के जो आम सिटीजन है उनके बीच में होती रहती है। यहाँ पर जो कोल माइन है उनको लेकर के रहता है, कभी कैप्चर कर लेता है, कहीं यहाँ पर आतंकवादी या टेररिस्ट है, कहीं अलकायदा या I S है कोल माइन को कैप्चर कर लेता है, कभी सिटीजन उस कोल माइन को कैप्चर कर लेती है, तो कभी मिलिटेंट उसको कैप्चर कर लेती है। इस तरीके का यहाँ पर डिस्प्यूट चलता रहता है।
तो दो हज़ार बारह में हुआ ये था कि दो हज़ार बारह में इसका नॉर्थ पार्ट और साउथ पार्ट में क्या था कि अलकायदा और ये I S S ने कब्जा कर लिया था, जिसमें से एक मिशन के तहत फ्रांस ने इस पर क्या किया था, अपनी सेना भेज करके वहाँ पर और इस एक मिशन के तहत उसको यहाँ से कैप्चर से छुड़ाया था यू एन फ्रांस ने मिल करके। अब इसके बाद में होता ये है यहाँ पर कि जो यहाँ पर आ, ये मिशन चला तो उस समय वहाँ प्रेसिडेंट बने कीतो। कौन प्रेसिडेंट बने? कीतो। तो ये प्रेसिडेंट दो हज़ार तेरह से लेकर दो हज़ार बीस तक रहे। अब बीस में क्या होता है कि यहाँ पर तख्ता पलट हो जाता है। क्या हो जाता है? तख्ता पलट। यहाँ पर जो सैनिक हैं उनका यहाँ पर क्या हो जाता है, रोल हो जाता है। अब दो हज़ार में जब तख्ता पलट होता है तो यहाँ पर इंटरनेशनली जो वहाँ की मिलिटेंट मिलिट्री है उस पर इंटरनेशनली इतना ज़्यादा उस पर प्रेशर पड़ता है तो उसको वहाँ पर एक इलेक्शन होता है। अब इलेक्शन में क्या होता है कि <coughs> वहाँ प्रेसिडेंट दूसरे बनते हैं और साथ में वहाँ के प्राइम मिनिस्टर भी दूसरे बनते हैं। अब प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद में अब करंट में इशू क्या है वो जान लेते हैं कि तो यहाँ पर जो भी उन्होंने अरेस्ट किया है किसको, प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर को, तो उसकी अवहेलना की गई, आलोचना की गई है। सारे जो भी यहाँ पर एक इकोवास एक यहाँ पर एक ग्रुप है जो कि West African Regional Bloc known is the ECOWAS, तो इसने भी क्या किया है कि इसको कहा है कि इमीडिएटली उनको रिलीज कर देना चाहिए प्रेसिडेंट बा एंड डाओ को, और प्राइम मिनिस्टर जो मोख्तार ओवान है इनको क्या कर देना चाहिए, रिलीज कर देना चाहिए। क्योंकि इन्होंने क्या किया था कि जो पहले इनको अरेस्ट करके मिलिट्री जो एक मिलिट्री हेडक्वार्टर है काटी, तो वहाँ पर लेकर के उनको अरेस्ट कर लिया गया था। तो यहाँ पर ये तो इंटरनेशनल जो भी ग्रुप हैं उनका सबका, चाहे यू एन है, सबने इनकी अवहेलना की है और कंडक्ट किया और इस चीज़ को जल्दी से इमीडिएटली इनको रिलीज करने के लिए बोला गया है। अब यहाँ पर देखिए अरेस्ट किया गया, क्यों किया गया ये भी रीजन जान लीजिए। अभी हाल में जो, तो हाल में क्या हुआ कि जब दो हज़ार बीस में अगस्त सितंबर में जब वहाँ पर प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो क्या था कि अभी कुछ ही दिन पहले, दो तीन दिन पहले क्या हुआ कि वहाँ पर एक फेरबदल हुआ। किसमें? गवर्नमेंट ने, मतलब कह सकते हैं कि गवर्नमेंट में जो कैबिनेट जो कैबिनेट मिनिस्टर थे इनका अदला बदली हुआ। तो वहाँ पर दो मेंबर ऐसे थे जो कि वो मिलिटेंट मिलिट्री के थे और वो मेंबर क्या थे कि उनको निकाल दिया गया उस किसके कैबिनेट से। अब यहाँ पर निकाल दिया गया तो इस वजह से जो वहाँ की मिलिट्री है, जो वहाँ की आर्मी, जो सोल्जर्स हैं वो उग्र हो गए और फिर से वहाँ पर क्या कर लिया, इनको अरेस्ट कर लिया गया। मेन कारण यहाँ पर यही था। अब इसके बाद जब उनको अरेस्ट कर लिया गया है तो अरेस्ट करने के बाद में अब देखने को ये मिलता है कि जो माली है तो प्राकृतिक संसाधन से तो भरपूर है, इसमें नो डाउट, लेकिन यहाँ पर देखने को ये मिलता है कि यहाँ पर पीस की पीस कीपिंग मिशन के लिए और जो यू एन है लगभग में one point two billion per year खर्च करता है, ताकि वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर डेवलपमेंट नाम के कोई भी चीज़ नहीं है। क्योंकि जब मैंने बताया वहाँ की जो करंट सिचुएशन है, जो वहाँ की स्थिति है, कुछ वहाँ पर ऐसी ही है क्या कि या तो वहाँ पर मिलिट्री है वो कोल माइन पे जो जो वहाँ की गोल्ड माइन है वहाँ पर वो कैप्चर करता है, कब्जा करता है, या तो फिर वहाँ पर क्या होता है आम सिटीजन है वो भी कभी ग्रुप बनाकर चला जाता है, और या तो वहाँ पर गवर्नमेंट भी। अब गवर्नमेंट पे एलिगेशन क्या लगाया गया, जो अभी हाल में ही जो दो हज़ार बीस में बना था, इनका अभी नेक्स्ट फरवरी में इनका क्या है इलेक्शन भी होना था, ये तय किया गया था यू एन ए द्वारा और इन सब के द्वारा। तो अब यहाँ पर उन्होंने मिलिट्री ने ये कहा है कि ये जो इलेक्शन हुआ था इसमें फ्रॉड किया गया था और साथ ही ये बहुत सारे फ्रॉड है और करप्शन, इस वजह से वो ऐसा किया गया। हालांकि अभी जो हाल फिलहाल में अभी जो न्यूज आई है तो उस न्यूज में यहाँ पर देखा गया है कि उनको रिलीज उनको रिलीज रिजाइन कर दिया है। जो ये देख सकते हैं कि ये प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट हैं, इन्होंने क्या किया आफ्टर अरेस्ट, जब इनको अरेस्ट कर लिया गया, वहाँ की जो मिलिट्री है उसने जब अरेस्ट कर लिया गया, अरेस्ट करने के बाद में आ, ये वहाँ से इन्होंने प्राइम मिनिस्टर और एज अ प्रेसिडेंट दोनों ने क्या कर दिया, रिजाइन दे दिया है। तो अब आगे की क्या अपडेट है और आगे अब क्या इसमें होगा और जो भी कुछ आगे मिलता है तो आपको तुरंत मिलेगी इसमें अपडेट आगे की न्यूज़ में। तो जैसा भी होगा, तो अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो आपको लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मिलते हैं नए अपडेट के साथ नए वीडियो में। जय हिंद।